Hello friends, this is Shahrukh Hamid Khan और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SRK PATHSHALA में। और आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ वो है 10th class chapter number 1 political science का Power Sharing. तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में हमने देखा था कि डेमोक्रेसी में जो पावर होता है वह किसी एक ऑर्गन के पास नहीं होता। जो तीन अलग-अलग ऑर्गन्स होते हैं, लेजिस्लेचर, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव, इन तीनों के ही पास अपने-अपने क्या होते हैं, पावर होते हैं। फॉर एग्जांपल, हमें मालूम है कि जो लेजिस्लेचर होता है वह क्या करता है, कानून बनाने का काम करता है, मतलब लॉ को मेक करने का काम करता है। एग्जीक्यूटिव का काम होता है उसको इम्प्लीमेंट करने का काम, और जुडिशरी हमें मालूम है क्या होता है, सिस्टम ऑफ कोर्ट होता है, जो कि इन दोनों पर ही निगरानी रखता है। तो इस चैप्टर में बेसिकली हम दो अलग-अलग कंट्रीज़ के बारे में जानेंगे। एक हम जानेंगे बेल्जियम के बारे में और एक हम जानेंगे Sri Lanka के बारे में, और हम देखेंगे कि वहाँ पर किस तरीके से पावर को शेयर किया गया और वहाँ पर उसके क्या-क्या इम्पैक्ट हुए। तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम बेल्जियम की। तो बेल्जियम हमें मालूम है कहाँ पर है, वह एक कॉन्टिनेंट पे है, यूरोप में। और यह इतना छोटा देश है कि वहाँ की जो जनसंख्या है, पॉपुलेशन जो है, वह हमारे हरियाणा स्टेट के आधी है। मतलब कि हमारे हरियाणा स्टेट में लगभग 2 करोड़ पॉपुलेशन है, तो उसकी आधी लगभग 1 करोड़ पॉपुलेशन जो है वह कहाँ की है, बेल्जियम की है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वह कितना छोटा देश है, है ना। तो आइए जानते हैं वहाँ के पॉपुलेशन के बारे में। तो वहाँ के पॉपुलेशन जो है, वहाँ के पॉपुलेशन में जो 59% लोग हैं वह कौन से स्पीकर्स हैं, वह डच स्पीकर्स हैं, 40% फ्रेंच स्पीकर्स हैं और रिमेनिंग जो 1% है वह जर्मन स्पीकर्स हैं। तो यहाँ पर भाषा को लेकर थोड़ा कुछ मतभेद चले, तो उन दोनों के बीच में क्या हुआ, दोनों ही सोशल ग्रुप्स के बीच में कुछ, आ, कहना चाहिए वहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट हुआ। तो उस कॉन्फ्लिक्ट को जानते हैं और जानते हैं कि वहाँ की जो सरकार थी, गवर्नमेंट थी, उन्होंने किस तरीके से सॉल्यूशंस निकाले। तो आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए, आप ये मैप देख सकते हैं। इस मैप में ये जो आप येलो कलर से देख रहे हैं ये डच स्पीकर्स का एरिया है और ये जो है ये फ्रेंच स्पीकर्स का एरिया है, और यहाँ पर ये जो आप छोटा सा एरिया देख रहे हैं ये जर्मन स्पीकर्स का है। तो बेसिकली इस कंट्री में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था वह किन दोनों के बीच में चल रहा था, फ्रेंच और डच स्पीकर्स के बीच में। देखिए, फ्रेंच स्पीकर्स जो थे वो माइनॉरिटीज़ थे, लेकिन वो क्या थे, ज़्यादा से ज़्यादा रिच थे, पावरफुल थे, तो उनको इकोनॉमिकली और एजुकेशन वाइज बेनिफिट्स ज़्यादा मिलते थे, जिसकी वजह से जो डच स्पीकर्स थे, वहाँ की जो मेजॉरिटी थी डच स्पीकर्स को यह चीज़ अच्छी नहीं लगी और इसी के चलते दोनों के ही बीच में क्या होने लगा, टेंशन क्रिएट होने लगा। तो लगभग 1950 और 60 के बीच में दोनों के ही बीच क्या होने लगा, कॉन्फ्लिक्ट होने लगे। और इस, इसके दौरान क्या हुआ, वहाँ पर कई सारे टेंशन क्रिएट होने लगे, जिसकी वजह से वहाँ की सरकार को कुछ कदम उठाने पड़े। तो आइए देखते हैं कि वहाँ की जो सरकार थी, वहाँ की गवर्नमेंट थी, उसने किस तरीके से सॉल्यूशन निकाले और पावर को किस तरीके से शेयर किया। तो सबसे पहले वहाँ की जो गवर्नमेंट थी, जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी, उसने डिसाइड किया कि सेंट्रल गवर्नमेंट में जो भी मिनिस्टर्स होंगे वह equal number of Dutch speakers होंगे और equal number of French speakers होंगे। मतलब जितने भी वहाँ पर मिनिस्टर्स होंगे उनकी जो संख्याएँ होंगी वह दोनों ही सोशल ग्रुप्स में क्या होंगी, बटी हुई होंगी। इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे यह फ़ायदा होगा कि वहाँ पर दोनों ही सोशल ग्रुप्स के जो मिनिस्टर्स रहेंगे, स्पीकर्स रहेंगे, वह क्या कर सकेंगे, अपने थॉट बराबर तौर पर वहाँ पर दे सकेंगे। इसके बाद वहाँ पर देखा गया कि कुछ इंपॉर्टेंट लॉ बनाए गए, जिसमें क्या हुआ कि वहाँ पर दोनों ही लिंग्विस्टिक ग्रुप थे, मतलब फ्रेंच स्पीकर्स और डच स्पीकर्स, उनके सपोर्ट से वहाँ पर सारे लॉ बनाए जाने लगे। The third one is many power of central government will be given to state government. और वहाँ पर कई जो सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर थी वह किसको दे दी गई, स्टेट गवर्नमेंट को दे दी गई। और वहाँ पर सेपरेट गवर्नमेंट भी बनाई गई ब्रुसेल्स में। ब्रुसेल्स क्या है? ब्रुसेल्स जो है वो बेल्जियम की राजधानी है, कैपिटल है। तो वहाँ पर भी एक सेपरेट गवर्नमेंट बनाई गई और उस गवर्नमेंट में भी जो भी मिनिस्टर्स थे वह equal number of both speakers को रखा गया। और एक और चीज़ करी गई वहाँ पर, क्या किया गया कि वहाँ पर एक Community government बनाई गई जो कि वहाँ के दोनों ही ग्रुप के सोशल और कल्चरल इशू को देख सके। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या किया गया, बेल्जियम में जो पावर थी उसको शेयर किया गया बहुत अच्छे तरीके से, ताकि दोनों ही ग्रुप के बीच में जो भी कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था, जो भी टेंशन हो रही थी, वह दूर हो सके। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ब्रुसेल्स में क्या हुआ, इक्वालिटी, जस्टिस और रिस्पेक्ट, यह तीनों ही चीज़ हमें देखने को मिली। इक्वालिटी थी, जस्टिस मिला और इससे क्या हुआ, दोनों ही ग्रुप्स को क्या मिला, रिस्पेक्ट मिला। और जब ऐसा होता है तभी वह देश अच्छे से क्या हो सकता है, गवर्न किया जा सकता है, मतलब सुचारू रूप से चलाया जा सकता है। ओके, अब हम देखते हैं Sri Lanka की स्टोरी। तो देखिए Sri Lanka आपको मालूम है किस कॉन्टिनेंट में आता है, तो Sri Lanka जो आता है वह किस कॉन्टिनेंट में आता है, एशिया में आता है। और जो Sri Lanka की पॉपुलेशन है वह लगभग लगभग हमारे हरियाणा राज्य के बराबर है, मतलब लगभग दो करोड़। ठीक है, यहाँ के पॉपुलेशंस का हम देखते हैं किस तरीके से वहाँ पर किस किस भाषा के लोग रहते हैं। तो वहाँ पर जो 74% लोग रहते हैं वह रहते हैं सिन्हाला स्पीकर्स। बेसिकली सिन्हाला जो है वह आ, कहना चाहिए जो Sri Lanka है वहाँ की भाषा है। तो 74 परसेंट लोग सिन्हाला स्पीकर्स हैं और वह किस धर्म को मानते हैं? बुद्धिस्ट, मतलब वह बौद्ध धर्म को मानते हैं। 18 परसेंट जो है वह तमिल स्पीकर्स हैं और यह तमिल स्पीकर्स जो हैं वह ज़्यादातर किस धर्म को मानते हैं? वह दो भागों में बटे हुए हैं, हिंदूज भी हैं और मुस्लिम्स भी हैं। और तमिल जो ग्रुप है वह दो तरीके के सब ग्रुप में डिवाइड है, एक Sri Lanka तमिल और एक इंडियन तमिल। मतलब कुछ इंडियंस लोग थे जो वहाँ जाकर बस गए थे, तो इस तरीके से क्या है वहाँ पर लोग बसे हुए हैं। तो यहाँ पर बेसिकली जो कॉन्फ्लिक्ट होने वाला है वह किन दोनों के बीच होने वाला है? वह होने वाला है सिन्हाला स्पीकर्स और तमिल स्पीकर्स के बीच। आइए देखते हैं कि किस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट हुआ और वहाँ की सरकार ने क्या किया इस कॉन्फ्लिक्ट को हटाने के लिए, किस तरीके के कदम उठाए। तो देखिए लगभग 1948 में Sri Lanka जो था वह पूरी तरीके से आज़ाद हो गया था, मतलब इंडिपेंडेंट हो गया था। यहाँ पर आप मैप देख रहे हैं, इस मैप में आप देख सकते हैं ये जो येलो कलर आपको दिखाई दे रहा है यह सिन्हाला स्पीकर्स का है और यहाँ पर किनारे ये जो आपको ऑरेंज कलर से दिखाई दे रहा है यह कौन से स्पीकर्स हैं? यह है तमिल स्पीकर्स। ठीक है, तो इन्हीं दोनों के बीच में यहाँ पर क्या हो रहा था, कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था। अब हम बात करते हैं कि वहाँ की गवर्नमेंट ने क्या किया। तो सबसे पहले जो वहाँ की मेजॉरिटी थी, मेजॉरिटी थी 74 परसेंट सिन्हाला स्पीकर्स, उन्हीं को ही क्या बना दिया गया, गवर्नमेंट बना दिया गया। तो यह सबसे बड़ी वहाँ पर दिक्कत क्रिएट कर सकता था। तो यहाँ पर सबसे पहला उन्होंने क्या किया, जो मेजॉरिटी थी मतलब जो सिन्हाला कम्युनिटी थी उन्हीं को ही क्या कर दिया गया, गवर्नमेंट बना दिया गया। The second one is, उस गवर्नमेंट ने 1956 में एक लॉ पास किया और उस लॉ के तहत सिन्हाला को ही वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी गई। मतलब कि Sri Lanka की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वह क्या है, सिन्हाला है। तो जो मेजॉरिटीज लैंग्वेज स्पीकर्स थे उन्हीं का ही क्या बना दिया गया वहाँ पर, ऑफिशियल लैंग्वेज उस कंट्री की बना दी गई, जो कि बिल्कुल सही नहीं था। The third one is more preference to Sinhala in jobs and admissions. अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, जो मेजॉरिटी है उन्हीं को ही ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफरेंस मिल रही है जॉब्स में, एडमिशन्स में। तो इससे क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं यह देश क्या कर रहा है कि जो माइनॉरिटीज़ हैं उसको दबाने की कोशिश कर रहा है, उनको डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा है। आइए आगे चलते हैं। आगे हम देख सकते हैं कि बुद्धिज्म वॉज प्रमोटेड, और वहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या किया जाने लगा, बौद्ध धर्म को प्रमोट किया जाने लगा, क्योंकि बौद्ध धर्म जो थे वह मेजॉरिटी थे। तो इस तरीके से क्या हुआ कि जो तमिल स्पीकर थे और जो सिन्हाला स्पीकर्स थे उन दोनों के बीच में क्या होने लगा, टेंशन क्रिएट होने लगी और उन दोनों के रिलेशन आपस में कैसे होने लगे, ख़राब होने लगे। और इसके चलते श्रीलंकन तमिल्स जो थे उन्होंने कई पार्टीज़ लॉन्च करी और अपनी डिमांड्स गवर्नमेंट के सामने रखी।
बट उन डिमांड्स को वहाँ की गवर्नमेंट ने नहीं माना और धीरे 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 जो श्रीलंकन तमिल्स थे उनका स्ट्रगल किस में चेंज हो गया, सिविल वॉर में चेंज हो गया। अब आपको मालूम है जब भी वॉर होगा, मिलिट्रीज लगेगी, तो वहाँ की जो भी सोशल और इकोनॉमिकल स्थिति होगी वह क्या होगी, खराब होगी। और यही कुछ हुआ किसके साथ, Sri Lanka के साथ। तो यहाँ देख सकते हैं आप, as a result of civil war thousand of people of both community have been killed. तो यहाँ पर क्या हुआ, क्योंकि सिविल वॉर हो गया तो सिविल वॉर के चलते वहाँ पर कई हज़ारों लोग मारे गए, जिसकी वजह से Sri Lanka की जो सोशल, इकोनॉमिकल और कल्चरल लाइफ थी वह पूरी तरीके से क्या हो गई, ख़राब हो गई। तो हमने देखा किस तरीके से बेल्जियम और Sri Lanka में पावर को शेयर किया गया। आइए अब हम दोनों ही कंट्रीज़ के Power Sharing को थोड़ा कंपेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बेल्जियम की। तो बेल्जियम में हमने देखा कि वहाँ की गवर्नमेंट ने क्या किया, अपने देश की यूनिटी बनाने के लिए वहाँ पर जितनी भी कम्युनिटीज़ थी जिनके बीच कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, उन दोनों की ही इंटरेस्ट और फीलिंग्स को बराबरी तौर पर देखा गया, इक्वली उनको सपोर्ट किया गया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि वहाँ पर Power Sharing बहुत ही अच्छे तरीके से पॉसिबल हो पाया। वहीं अगर हम बात करें Sri Lanka की, तो Sri Lanka में जस्ट इसके अपोजिट हुआ, वहाँ पर सारी की सारी पावर किसको दे दी गई, मेजॉरिटी को दे दी गई, मतलब सिन्हाला स्पीकर्स को दे दी गई, जिसकी वजह से वहाँ की जो उस देश की यूनिटी थी वह पूरी तरीके से क्या हो गई, खराब हो गई। आइए अब देखते हैं कि Power Sharing किसी भी देश के लिए क्यों ज़रूरी होता है। The first one is power sharing is good because it helps to reduce the possibility of conflict between social groups. बिल्कुल सही बात है, हमने देखा कि Power Sharing से क्या होता है कि जो भी सोशल ग्रुप उस कंट्री के हैं उनके बीच में जो भी कॉन्फ्लिक्ट होने वाला है, टेंशन होने वाला है, उसकी पॉसिबिलिटीज़ को क्या कर दिया जाता है, बिल्कुल रिड्यूस कर दिया जाता है अगर Power Sharing अच्छे से हो। अगर Power Sharing अच्छे से नहीं होगी तो क्या होगा, जाहिर सी बात है जो माइनॉरिटीज़ होंगी वह क्या करेंगी, अपनी डिमांड्स रखेंगी। तो इस तरीके से किसी भी देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए वहाँ पर Power Sharing का होना बहुत ज़रूरी है। The second one is power sharing in democratic rule, people have a right to be consulted on how they are to be governed. तो Power Sharing ही एक ऐसा कहना चाहिए वेपन है जिसके कारण क्या हो सकता है कि उस देश की रहने वाले लोग, वहाँ के नागरिक जो भी सिटीजन्स हैं, वह किस तरीके से देश को चलाना चाहते हैं इसका सुनिश्चित किया जा सकता है। आइए आगे हम देखते हैं इसके कुछ टाइप्स को कि Power Sharing के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। तो पहला होता है Horizontal Power Sharing. देखिए Horizontal Power Sharing जो कि हमारे इंडिया में भी है, हम अच्छे से जानते हैं। वहाँ पर क्या है, कि भाई लेजिस्लेचर, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव तीन अलग-अलग ऑर्गन्स हैं और इन तीन अलग-अलग ऑर्गन्स के अपने-अपने क्या होते हैं, पावर होते हैं। वहीं पर अगर हम दूसरे टाइप्स को बात करें तो दूसरा टाइप होता है हमारा Vertical Power Sharing। इसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट्स के कुछ लेवल्स होते हैं जिसको हम फेडरलिज्म भी बोलते हैं, जैसा कि हमारे इंडिया में है, मतलब वहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, फिर स्टेट गवर्नमेंट होती है और फिर लोकल गवर्नमेंट होती है। मतलब जैसे कि हम इंडिया में बात करें पंचायती राज भी होते हैं। और इन तीनों के ही अलग-अलग इश्यूज होते हैं, सब्जेक्ट्स होते हैं, और ताकि वह क्या कर सकें, अपने-अपने सब्जेक्ट्स के इश्यूज को क्या कर सकें, सही ढंग से क्लियर कर सकें। तीसरा टाइप होता है power among different social groups. इसमें क्या होता है कि किसी भी देश में रहने वाले जो सोशल ग्रुप्स होते हैं उन पर अलग-अलग क्या कर दिया जाता है, पावर को शेयर किया जाता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि हम अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में क्या है, जो माइनॉरिटीज़ ग्रुप्स हैं उनको हमने आरक्षण दे रखा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में रिजर्वेशन है उनके लिए। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, उन पर भी पावर शेयर कर सकते हैं। The last one is political parties. तो हमें मालूम है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ कई तरीके की होती हैं, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, और यह पॉलिटिकल पार्टीज़ जो होती हैं वह ज़रूरी नहीं है कि एक तरफा भारी मतों से जीत जाएं। तो क्या होता है, कभी-कभी बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी आपस में क्या करती हैं, अपने पावर्स को शेयर करती हैं और एक बड़ी सरकार बना लेती हैं, है ना, जिसे हम बोलते हैं Coalition, मतलब गठबंधन। आपने सुना होगा मिलीजुली सरकार। तो इस तरीके से क्या होते हैं, पावर्स को किसी भी कंट्री में शेयर किया जा सकता है।
I hope आपको चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much.